हेलो दोस्तों, मैं दीपक यादव स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल the MLT world में। आज हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं डिसीज़ पोलियो के बारे में। डिसीज़ पोलियो को हम पोलियोमाइलाइटिस के नाम से भी जानते हैं। इसको हम एक और नाम से भी जानते हैं जो है इन्फेंटाइल पैरालिसिस। ये जो बीमारी है पिकोरना वायरस के कारण होती है। पिकोरना वायरस एक कैटेगरी है वायरस की, जिसमें एंटीरो वायरस आता है और ये एंटीरो वायरस का मेंबर है Polio virus. तो दोस्तों, ये बीमारी पाँच साल से कम के बच्चों में देखी जाती है। ये फैलती है कंटामिनेटेड खाने से और इंटेस्टाइनल डिस्चार्ज से। और दोस्तों, इसके लक्षण होते हैं कि जब ये होती है तो बुखार होता है, सिर दर्द होता है, थकान होती है, वॉमिटिंग आती है, गर्दन में अकड़न होती है, हाथ पैर में दर्द होता है और वीकनेस फील होती है स्केलेटल मसल्स में। और दोस्तों, Polio virus जो होता है ये हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है, जिसके कारण पैरालिसिस हो जाता है। दोस्तों, पोलियो से बचा जा सकता है पोलियो वैक्सीन के थ्रू और ये सेफ़ और इफ़ेक्टिव वैक्सीन होती है। दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक 2011 में इंडिया में इसका लास्ट केस देखा गया था। 27 मार्च 2014 को इंडिया को सर्टिफाइड कर दिया गया था as a polio free country by World Health Organization, यानी डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इंडिया को सर्टिफाइड कर दिया गया था कि अब इसमें हमारे देश इंडिया में कोई भी पेशेंट नहीं है पोलियो का। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस खाली इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर, कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।